हेलो गाइस इस शोईकॉत और गाइस Redmi Note 5 Pro ये डिवाइस बहुत ही चर्चे में रहा था क्योंकि ये डिवाइस बहुत ही अच्छा था 2018 की स्टार्डिंग में ये डिवाइस लॉंच हुआ है और अभी के टाइम में एक साल हो गया है इस फोन को मतलब लगभग एक साल ही हो गया है इस फोन को Redmi Note 5 Pro को और आज इस वीडियो में करने वाला हूँ Redmi Note 5 Pro का long time review after one year तो ये वीडियो देखके आपको पूरा पता लग जाएगा कि कैसा चल रहा है ये Redmi Note 5 Pro एक साल बाद भी तो यार ये वीडियो को आप एंड तक देखते रहा है और गाइस आप मेंसे अगर किसी कोई भी Redmi Note 5 Pro एक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार फूल रिवीव करेंगे सबसे पहले बात करेंगे जैसे कि नॉर्मली रिवीव में करते है डिस्प्ले के बारे में और डिजाइनिंग के बारे में बोलेंगे तो सबसे बारे में बोलेंगे तो हमें रियर पैनल में मेटल बैक देखने के लिए मिलता है लेकिन वह उतना जादा प्रीमियम मुझे नहीं लगता है मतलब Redmi Note 4 भी में यूज किया था Redmi Note 5 भी यूज किया था Redmi Note 5 Pro भी मतलब थोरी दिन के लिए यूज किया था और मतलब उसका जो मेटल है ना बैक पैनल में जो मेटल है वह उतना ज्यादा प्रीमियम नहीं है लेकिन गाइस अगर बात करो अगर आप देख सकते है यह है मेरे पास ओनर प्ले और इसका जो मेटल है ना मतलब रियर पैनल में जो मेटल बैक है वह बहुत ही प्रीमियम ल हम बोल सकते यह बहुत ही अच्छा दिजाइन है और डियूरेबल है को यह बोल सकता भी तो हमें स्टेंडर्ड डिस्प्ले की बात करें तो हमें कोई नॉच नहीं देखने के मिलता है रेड्मी नोट 5 प्रो में क्योंकि जब तो उसमें नॉच नहीं देखने के लिए लेकिन बोलना चाहूंगा बहुत ही ज्यादा डियूरेबल है यह फोन और गिरा था दो तीन बाल लेकिन कुछ नहीं हुआ तो यह आप बात करेंगे इस डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में तो हमें यहाँ पे IPS LCD डिस्प्ले पैनल देखने के लिए मिलता है और में बोलना चाहूंगा बहुत से लोगों के पास यह रद दो मैं बोलना चाहूंगा इस डिस्प्ले के बहुत ही अच्छा है बहुत ही अच्छा लगा है मुझे रदमी नोट 5 दिस्प्ले के तो इनको बहुत यह बोलूंगा लेगन रदमी बहुत दिन से एक ही टाइप का डिस्प्ले मातब एक ही टाइप का डिजाइन फॉलो कर रहा है और रेड्मी नोट 6 प्रो भी वैसे है तो अब करेंगे रेड्मी नोट 7 है उसमें हमें एक तम चंपक डिजाइन नया डिजाइन देखने के लिए मिलेगा क्योंकि वह अभी रेड्मी जो सब्सक्राइब के लिए और साथ ही साथ में हमें एक Adreno 509 का जी प्यू देखने के मिलता है रेड्मी नोट 5 प्रो में और यह जो मेरे पास विरेंट है यह है फो जी प्ला सिक्टी बात करो तो आप मैं रिकॉमेंट करूंगा आप एजडी से तोड़ा सा नीचे वाला मतलब करहा है और बहुत है अच्छा पर्फ़मेंस है इस डिपास का मैं खिला कि यह जो चल जाता है और में बोलना है टो ऑनका कोई प्रॉबम नहीं होता है अगर अगिन आप मतलब घ्री जीमेल वाटाइब चाह मतलब शब्लोग करते यह बांद अश्ण वे बहुत ही अच्छा सब्सक्राइब रहता है तो इस डिपास में हमें MIUI कस्टोम स्कीन देखने के लिए मिलता है MIUI 10 वर्शन देखने के लिए मिलता है और Android Oreo के साथ नर्मली देखने के लिए मिलता है तो मैं बोलना चाहूंगा MIUI मैं मुझे पर्शनले लिए अच्छा ही लगता है लेकिन मैं बोलना चाहूंगा MIUI का बहुत सरी अभी प्रॉबलम भी है अब मैं से बहुत सरी लोग चाहनते ही होंगे एट्स का प्रॉबलम है लेकिन ख्यार मैं उस बार में मतलब ज्यादा गहरा है मैं नहीं जाओंगा सब्सक्राइब मतलब जी का बिए और इस ड्यावार सब्सक्स करने साफॉबलग मैं ड्र विए ढेट परॉबलना चाहूंगा इस ड्यार प्लव मन्यर्ट पर्फोमेंस में तो सही का फेक हमी छ distracting मैं विए बोलना चाहंगा I refresh 19th बेना सभाया मैं बदेना जोग यहीं और है इस दिघृइस में हाइविड SIM СLOT एखने के लिए मिलता है ये एक खराब बात तो ये बीज बात करते हैं के डिज साइमरा की बारे में और पोटर मोट की बात के तो पोटर मोट ठीक ठाकी आता है लेकिन कभी-कभी एजडिक्शन जो है ता मतब एजडिक्शन वो सही नहीं आता है और मैं यह बोलना चाहूँगा आप देख सकते यह Macro Shot Macro Shot में बहुत ही अच्छा लगा है मुझे डीटेल्स भी बहुत ही अच्छा है और आप यह फोटो भी देख सकते हैं Sun के अगेंच में लिया था तो बहुत ही ग्रेट मुझे बहुत ही अच्छा है रेजालिफ मिला है इ बहुत ही अच्छी बात है ब्लूरूरू वर्जन 5.0 भी हमें इस डिवास में रेट्री अपासिटी के बारे में बैट्री कैसा है तो 4000 ब्लियं आपर बैट्री हमें यहां पर देखने के लिए मिलता है और शाव मी तो नॉर्माली अपने जो रिटेल बॉक्स है उसमें कोई इंक्लूट नहीं करता है लेकिन गाइस एटीन वाच्ट फार्स चारजिंग एपड़िटी सपोर्ट करता है मतलब कुईक चार्ज 2.0 तो आप फार्स चारजर अगर खरी देंगे तो फार्स चार्जिंग के मज़ा ले सकते हैं लेकिन फिर भी मैं बैटरी बैकाप के बारे बहुत ही अच्छा है करका बहुत है ऐगूद कर देर अच्छा हा अमें वित अच्छास अच्छान हमें अर्वी तो नास का जमना है तो के स्चारों हुआ प्रों आगे है तुमाद नुट 6 पर्यों में पहले और रेद्म नुट 7 वी लांच होने बाला है कुछी दिन बाद तो यार क्लियर कर रहा हम भी यही बोल सकते है कि Redmi Note 5 Pro बहुत ही अच्छा दिवाइस है, अफटर एक साल बाद भी यह बहुत ही अच्छा चलता है, पर्फोमेंस भी जगासे, कैमेरा भी बहुत ही जगासे, क्लियर कर भी बोल सकते हैं, और अभी डिजाइन थुरा जा पूरा हो गया, तो मैं डिजाइन को थोड़ा अच्छा नहीं बोलूंगा, लेकिन फिर भी डिजाइन ठीक है, इस डिपास का, Redmi Note 5 Pro का, तो completely Redmi Note 5 Pro, अगर आप यूस करते हो, तो आप मुझे पताना कि कैसा चल रहा है, कोई इस्यू है यह फिन नहीं, सबकुछ पताना मुझे निच मतरम